भाई, जब घर में चावल बच जाते तो उन्हें फेंकने का मन नहीं करता है। Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ left Over rice से बने हुए बहुत ही tasty fried rice की रेसिपी। फ्रेंड्स, ये ना चावल बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं, सिर्फ दो से तीन मिनट लगते हैं। एकदम Restaurant जैसे fried rice लगेंगे, बहुत टेस्टी, बहुत सारी सब्जियों के साथ, जो भी सब्जी आपके पास हो इसमें डालकर बनाएंगे, इतने टेस्टी लगने वाले हैं, घर में सभी को पसंद आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमारे पास बचे हुए चावल हैं, आपके पास जितने हो उतने ले लें। तो ये हमारे पास दो कप बचे हुए चावल हैं जो रात को बच गए थे। इन चावल को ले लेना है और अब हम गैस ऑन कर लेंगे, गैस पर रख लेंगे कढ़ाई। अब हम डालेंगे यहाँ पर टू टीस्पून घी। तो फ्रेंड्स, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन घी का फ्लेवर बहुत अच्छा आने वाला है, तो ज़्यादा घी नहीं लेना, सिर्फ दो छोटी चम्मच। अब यहाँ पर हम डाल देंगे पंचफोरन। तो ये पंचफोरन होता है, इसमें राई, कलौंजी, सौंफ, जीरा, मेथी दाना, ये सभी चीज़ों से मार्केट में मिल जाता है, या आप घर पे भी बना सकते हैं। आप करी लीव्स डाल देते हैं दस से पंद्रह, बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है करी लीव्स का। अब इनको हल्का सा चटकने देते हैं और इसके बाद ये हमने सब्जियां ले ली हैं, कैप्सिकम है, टमाटर है, प्याज है और गाजर है। आपके पास जो सब्जी हो उन्हें ले लें। तो हम यहाँ पर अब प्याज को डाल देते हैं जिसे हमने स्लाइसेस में कट कर लिया था। गाजर को डाल देते हैं और अब यहाँ पर कैप्सिकम को डाल देते हैं। टमाटर को हम बाद में डालेंगे। सभी सब्जियों को लो टू मीडियम फ्लेम पर क्रंची होने तक कुक करना है, ओवर कुक नहीं करना है। जो fried rice होते हैं ना, उनमें हल्की हल्की सी क्रंची सब्जी ही अच्छी लगती है। आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा सॉफ्ट कर सकते हैं, लेकिन जो बिल्कुल मार्केट में मिलते हैं वो हल्की हल्की क्रंची ही होती है। तो इसको अच्छे से क्रंची कर लेते हैं इस तरीके से। देखिए अच्छे से सब्जियां क्रंची हो चुकी है। अब थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर हमने एक छोटी चम्मच नमक ले लिया है दो कप चावल के लिए। तो इस तरीके से नमक को डालने के बाद अच्छे से सब्जियों को और अच्छे से ट्रांसलूशन होने तक कुक कर लेते हैं, अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाएं। अब देखिए इस तरीके से टमाटर डाल देते हैं और टमाटर को भी हमने इस तरीके से बड़े बड़े पतले पतले पीसेस में कट कर लिया था। और यहाँ पर हम लेंगे न्यूट्रेला, इनको हमने पहले से बॉईल कर लिया था। तो जब हम न्यूट्रेला को डालेंगे ना तो इसको अच्छे से भूनना है, सब्जियों के साथ इसको भूनेंगे ना तो न्यूट्रेला का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। ये हल्का हल्का सा क्रंची हो जाएगा। तो इसको अब फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से भून लेते हैं एक से दो मिनट के लिए। इस तरीके से ये अच्छे से भून जाएगा। अब डालेंगे रेड चिली पाउडर, तो उससे तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे धनिया पाउडर हाफ टी स्पून और यहाँ पर अब डाल देंगे हम गरम मसाला एक चौथाई चम्मच।
ये बिल्कुल फ्रेश गरम मसाला है, इसलिए हमने कम लिया है। और अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अब अच्छे से देखिए इस तरीके से मसाले को अच्छे से सभी चीज़ों पर अच्छे से कोट हो जाएगा। इस तरीके से हमने इसको अच्छे से भून लिया है। तो फ्रेंड्स, ये fried rice आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर में सभी को बहुत पसंद आएंगे। तो अब यहाँ पर हम डाल देंगे जो हमारे बचे हुए चावल थे, इनको डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारे चावल बचे हैं ना, ये jeera rice है, तो इसकी रेसिपी भी मैंने शेयर की हुई है, वहाँ पर आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो यहाँ पर हम राइस को डाल देंगे और राइस को डालने के बाद फ्लेम को अब कर देंगे लो। अब इसको अच्छे से सब्जियों में मिक्स करना है, ताकि ये ठंडे राइस थे ना हमारे बचे हुए, तो इनको अच्छे से मिक्स करना है एक से दो मिनट के लिए। और ये जो सारी सब्जियों में अच्छे से राइस मिक्स हो जाएंगे, इतना अच्छा फ्लेवर निकल कर आएगा ना, बहुत टेस्टी लगने वाले हैं। तो इस तरीके से राइस को कर दें, फटाफट मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं। देखिए इस तरीके से मिक्स कर दें। अब यहाँ पर हम सीक्रेट एलिमेंट डालेंगे जिसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। अब यहाँ पर हम हाफ नींबू का रस डालेंगे। तो नींबू के रस से ना जो हल्की हल्की सी खटास आएगी ना, वो लेमन राइस जैसे लगेंगे आपको, बहुत टेस्टी लगने वाले हैं। तो अच्छे से मिक्स कर दें। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी इजी रेसिपी है हमारे, एकदम leftoverrice बनकर तैयार है, बचे हुए चावल से बहुत ही tasty fried rice. तो फ्रेंड्स इन्हें सर्व कर लेते हैं और गर्मा गर्म खाएं, बहुत टेस्टी लगने वाले हैं। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मेरे चैनल पर आपको बहुत इंटरेस्टिंग रेसिपीज मिलेंगी, तो आप देखते रहिए Pink N Crunchy। Video देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय। बनाएं घर में, सभी को खिलाएं।